हाँ जी, good afternoon class. Myself Sarita, work as an assistant professor in DN College Hisar, and today we will discuss about correlation. हाँ जी, आज का हमारा टॉपिक है कोरिलेशन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कोरिलेशन होता क्या है। कोरिलेशन को जानने से पहले मैं आपको कुछ एक जो इम्पोर्टेंट टर्म है उससे रिलेटेड जिनका हमें पता होना चाहिए उनके बारे में बता देती हूँ। जनरली क्या होता है, स्टैटिक्स के अंदर हम क्या करते हैं, जब आप एक वेरिएबल की स्टडी करते हैं उसको यूनिवेर यूनिवेरिएट एनालिसिस बोलते हैं। फॉर एग्जांपल आप किसी के मार्क्स की स्टडी कर रहे हैं, प्राइस की, हाइट की, वेट की, सेल की, प्रोडक्शन की, etcetera. This type of analysis is called univariate analysis. और जब आप किसी भी दो वेरिएबल की या दो से ज़्यादा वेरिएबल की दो या मोर वेरिएबल की स्टडी करते हैं उसको बाइवेरिएट एनालिसिस बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर आगे इन दो वेरिएबल में हम कुछ और फर्दर रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करने की बात करते हैं तो उसके अंदर हम आगे कोरिलेशन और रिग्रेशन की स्टडी करते हैं। फिलहाल आज का हमारा टॉपिक है जस्ट कोरिलेशन। तो सबसे पहले बात करते हैं कोरिलेशन क्या होता है। It refer to relationship of two or more variable. For example, with increase in the price of a product the quantity sold decreases, or with decreases in the price of the product the quantity sold increases. Thus, one can uh, conclude that there is a some relationship between the price and the quantity sold. Similarly, there it uh, exists between height and weight of a person. A person height increases, it weight increases, or height increases, weight decreases, uh, and so vice versa. ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूँ तो कोरिलेशन का मतलब क्या है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कोरिलेशन की, तो कोरिलेशन का सिंपल मतलब आपके पास यहाँ पे क्या हुआ कि कोरिलेशन दो वेरिएबल के बीच में कुछ रिलेशनशिप बताता है। वो रिलेशनशिप आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और न्यूट्रल भी हो सकता है। किस तरीके से भाई दोनों वेरिएबल बढ़ रहे हैं तो पॉजिटिव है, दोनों घट रहे हैं तो नेगेटिव है, दोनों कांस्टेंट है, कोई चेंज नहीं आ रहा तो वो कांस्टेंट भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद अगर मैं बात करूँ जस्ट आगे हम बात कर सकते हैं डेफिनेशन ऑफ कोरिलेशन की। कोरिलेशन की डेफिनेशन अलग अलग राइटर है जिन्होंने अलग अलग राइटर ने अलग अलग डेफिनेशन जो है वो आपको दे रखी है। तो इसके अंदर हम कर सकते हैं किसी भी एक राइटर की डेफिनेशन आप कर सकते हो। क्रोक्सन एंड काउडन है आपकी, एक सेकेंड, यहाँ पे आप कर सकते हैं क्रोक्सन और काउडन ने डेफिनेशन दे रखी है। When the relationship is of a quantitative nature, की रिलेशनशिप क्वांटिटेटिव नेचर का होता है और जो अप्रोप्रिएट स्टैटिस्टिकल टूल है जिसके अंदर आप डिस्कवर करते हैं और मेजर करते हैं रिलेशनशिप को और एक्सप्रेस करते हैं उसको ब्रीफ फॉर्मूला के अंदर, उसको कोरिलेशन बोलते हैं। ठीक है, इन ब्रीफ में कहूँ तो जब आप दो वेरिएबल के बीच में कोई रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करते हैं और वो रिलेशनशिप मीनिंगफुल होता है तो उसको आप कोरिलेशन बोल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं यूजेस और significance of the study of the correlation, कि जो कोरिलेशन है उसकी स्टडी क्यों ज़रूरी है, उसके क्या यूजेस है, क्या सिग्निफिकेंस है, हमें क्यों कोरिलेशन के बारे में पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं जो स्टडी है कोरिलेशन की, उसको, उसकी स्टडी ज़रूरी है due to following reason. One of them, some variable show direct relation, कि कुछ वेरिएबल आपके डायरेक्ट रिलेशन शो करते हैं जबकि कुछ इनवर्स रिलेशन शो करते हैं। तो कोरिलेशन से ही हमें पता चलता है कि जो रिलेशनशिप की डिग्री या डायरेक्शन क्या होगी। जैसे डिमांड और सप्लाई की बात करें, आप प्राइस और डिमांड की बात करें, इनकम और एक्सपेंडिचर की बात करें, तो इन सब के बारे में हमें कब पता चलता है, जब आप इनके कोरिलेशन को, इनके रिलेशनशिप को आपस में स्टडी करते हैं। तो इनके रिलेशनशिप को समझने के लिए हम क्या करते हैं, कोरिलेशन की स्टडी करते हैं। दूसरा है जी, अगर दो वेरिएबल क्लोजली रिलेटेड है तो हम एस्टिमेट कर सकते हैं एक वेरिएबल की वैल्यू को दूसरे वेरिएबल की वैल्यू से। ठीक है, ये आप आगे रिग्रेशन का चैप्टर आता है आपके आगे, वहाँ हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। फिलहाल के लिए क्या है कि आप दो वेरिएबल में से एक वेरिएबल डिपेंडेंट होता है, दूसरा इंडिपेंडेंट होता है। आप डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू को पुट करके इंडिपेंडेंट, सॉरी, हम क्या करते हैं, एक वैल्यू, एक वेरिएबल की वैल्यू को पुट करके दूसरे वैल्यू की, दूसरे वेरिएबल की वैल्यू को जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। हाँ जी, आगे बात करते हैं थर्ड पॉइंट की कि जो स्टडी है कोरिलेशन की वो बहुत ही यूज़फुल है इकोनॉमिक्स के लिए भी, क्योंकि इकोनॉमिक्स के फील्ड के अंदर हम कोरिलेशन को काफ़ी बार स्टडी करते हैं। जैसे कि हम रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करते हैं प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड का, उसके अलावा एस्टिमेट करते हैं कॉस्ट को, सेल को, प्राइस को, तो वहाँ पे हम कोरिलेशन को काफ़ी बार यूज़ करते हैं। फोर्थ है coefficient of correlation is one of the most widely used tools for studying two variable, कि जब जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है वो मोस्ट वाइड ऐसा टूल है जिसको वाइडली यूज़ किया जाता है दो वेरिएबल की स्टडी के लिए। ठीक है, इसके अंदर हम लीनियर और नॉन लीनियर दोनों तरीके के रिलेशनशिप पढ़ते हैं, लेकिन कोरिलेशन आपको कभी भी कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप नहीं बताता। कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप हमें बताता है रिग्रेशन, उसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। फिफ्थ है जो टेक्निक है the technique of ratio of variation and regression analysis depend on the findings of coefficient of correlation. कि जो टेक्निक है रेशियो ऑफ वेरिएशन की और रिग्रेशन एनालिसिस की वो डिपेंड करती किसके ऊपर, जो फाइंडिंग है कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की उसके ऊपर। उसके बाद है सिक्स्थ कि the prediction made on the basis of the correlation analysis is nearer to the reality and they are more reliable. According to the Tippett, the effect of the correlation is to reduce the range of uncertainty of one's prediction. ये क्या कह रहा है कि जो टिपेट है उनके अकॉर्डिंग कि जो इफेक्ट है कोरिलेशन का वो क्या है कि आप रिड्यूस कर सकते हैं effect of range of uncertainty of one's prediction. कि जब आप दो वेरिएबल के बारे में कोई भी स्टडी करते हैं उसके बाद कोई भी अनुमान लगाते हैं तो उसके अंदर जो अनसर्टेनिटी होती है उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं किसकी हेल्प से, कोरिलेशन की हेल्प से।
ठीक है, सेवेंथ पॉइंट है coefficient of correlation is a coefficient of correlation is the relative measure, so we can compare the relationship between variable expressing different unit. ये क्या बताता है, कोरिलेशन एक कैसा है, रिलेटिव मेजर है, क्योंकि हम आपस में दो वेरिएबल को रिलेट करते हैं एक दूसरे के साथ। लास्ट पॉइंट है जी, we can also compute the sampling error and the probable error from the coefficient of correlation. Coefficient of correlation के अंदर हम सैम्पलिंग एरर और प्रोबेबल एरर के बारे में भी जो है वो पढ़ते हैं कि सैम्पलिंग एरर क्या है, कैसे निकलेगा, क्या इसकी जो है वो स्कोप रहेगा। ठीक है, आगे है नेक्स्ट आपका, आगे बात करते हैं टाइप ऑफ कोरिलेशन की। टाइप ऑफ कोरिलेशन के अंदर आपका आता है, हाँ जी, टाइप ऑफ कोरिलेशन के अंदर आपका आता है जनरली सबसे पहले है कोरिलेशन जो वो आपका अलग-अलग तरीके का होता है। हाँ जी, तो हम बात कर रहे थे टाइप ऑफ कोरिलेशन में, there are various type of correlation. जैसे फर्स्ट है positive and negative correlation, simple, partial and multiple correlation, and the third one is linear and non linear correlation. ठीक है, वन बाय वन इनके बारे में स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले है आपका पॉजिटिव एंड नेगेटिव कोरिलेशन। अगर दो वेरिएबल मैं बात करूं, हाँ जी, अगर जो दो वेरिएबल हैं वो मूव करते हैं सेम डायरेक्शन में तो हम उसको बोलते हैं पॉजिटिव कोरिलेशन। ठीक है, एक बढ़ रहा है दूसरा भी बढ़ेगा, एक डिक्रीज हो रहा है तो दूसरा भी डिक्रीज होगा। ठीक है, दूसरी तरफ अगर दो वेरिएबल आपके जो हैं वो चेंज हो रही हैं अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में वो जा रहे हैं, तो उसको हम बोलेंगे नेगेटिव कोरिलेशन। ठीक है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, नेगेटिव, नेगेटिव कोरिलेशन, अगर अपोजिट डायरेक्शन है तो। ठीक है, फॉर एग्जांपल एक जैसे प्राइस बढ़ रहा है, डिमांड भी बढ़ रही है, तो है पॉजिटिव कोरिलेशन। दोनों की डायरेक्शन सेम है, एक इंक्रीजिंग ट्रेंड है, दूसरे का भी इंक्रीजिंग ट्रेंड है, तो it is called positive correlation. अगर दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, एक, एक इंक्रीजिंग ट्रेंड पे है, दूसरा डिक्रीजिंग पे है, उसको बोलेंगे नेगेटिव कोरिलेशन। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, I think आप लोगों को क्लियर है। सेम डायरेक्शन है तो पॉजिटिव है, अपोजिट डायरेक्शन है तो नेगेटिव है। आगे बात करते हैं सिंपल, पार्शियल एंड मल्टीपल। इसके अंदर क्या होता है कि जब आप सिर्फ और सिर्फ दो वेरिएबल की स्टडी करते हैं, ओनली टू वेरिएबल, तो हम उसको बोलते हैं सिंपल कोरिलेशन। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें, अगर आप दो से ज़्यादा, दो से ज़्यादा वेरिएबल है, मोर देन टू, अगर हम बात करते हैं मोर देन टू वेरिएबल की, तो उस केस में आपका पार्शियल भी हो सकता है और मल्टीपल भी हो सकता है। कब पार्शियल कब बनेगा और मल्टीपल कब बनेगा? अगर दो वेरिएबल एक टाइम पे, दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल है, मान लो हम तीन वेरिएबल की स्टडी कर रहे हैं, तीनों वेरिएबल उस टाइम पे एक्टिव हैं, तो तो आपका बनेगा मल्टीपल कोरिलेशन, और तीन में से कोई दो वेरिएबल आप जो है वो चेंज हो रहे हैं और एक कांस्टेंट लेके चल रहे हैं, तो हम बोलेंगे पार्शियल कोरिलेशन। ठीक है, आगे नेक्स्ट है जी आपका, इसके बाद next now we move to next page. हाँ जी, आगे है आपका लीनियर और नॉन लीनियर। इसके अंदर क्या होता है कि अगर जो चेंज है एक वेरिएबल के अंदर, वो दूसरे वेरिएबल के अंदर जो चेंज आ रहा है उनकी डायरेक्शन, उनका जो रेशियो है वो कांस्टेंट है। मान लो एक एक्स है वो टेन परसेंट इंक्रीज होता है तो वाई भी टेन परसेंट इंक्रीज होगा। ठीक है, जो कांस्टेंट रेशियो है चेंज का वो आपका कांस्टेंट रहेगा, चेंज का रेशियो कांस्टेंट रहेगा, तो आप बोलेंगे लीनियर। इस केस में जब आप एक्स और वाई वेरिएबल की वैल्यू को प्लॉट करेंगे तो आपकी जो वैल्यू जो लाइन बनेगी ग्राफिकली वो एक स्ट्रेट लाइन बनेगी। ठीक है, दूसरी तरफ है नॉन लीनियर कब होता है, अगर जो अमाउंट है चेंज की एक वेरिएबल के अंदर वो एक कांस्टेंट रेशियो को फॉलो नहीं करती दूसरे वेरिएबल के साथ। For example X ten percent change हुआ, वाई आपका ट्वेंटी परसेंट चेंज होगा, थर्टी परसेंट चेंज होगा, तो it is called non linear या कर्वी लीनियर रिलेशनशिप। इस केस में आपकी जो लाइन बनेगी वो एक स्ट्रेट लाइन नहीं बनती। ठीक है, क्योंकि आपका कांस्टेंट प्रोपोर्शन नहीं है चेंज होने का। प्रोपोर्शन आपका कभी जो है वो इक्वल से ज़्यादा हो जाता है, कभी कम हो जाता है, तो इस केस में इसको क्या बोलते हैं, कर्वी लीनियर या नॉन लीनियर कोरिलेशन बोलते हैं। ठीक है, मैंने आप लोगों को टाइप ऑफ कोरिलेशन में बताया positive and negative, simple, partial and multiple, and the linear and non linear. ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं जी नेक्स्ट डिग्री ऑफ कोरिलेशन की। अगर मैं बात करूँ कार्ल पियर्सन के अकॉर्डिंग, कार्ल पियर्सन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कोरिलेशन को डिफाइन करने में। उन्होंने क्या कहा कि जो वैल्यू है कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की वो कहाँ तक लाई करती है, कोरिलेशन की जो वैल्यू है वो आपकी प्लस वन से माइनस वन के बीच में लाई करती है अकॉर्डिंग टू कार्ल पियर्सन। ठीक है, उसके अलावा ये क्या बताता है, ये इंटेंसिटी ऑफ रिलेशनशिप को भी बताता है। ये देखिए, ये क्या बताता है, इंटेंसिटी ऑफ रिलेशनशिप, दो वेरिएबल के बीच में रिलेशनशिप की इंटेंसिटी क्या है उसको कौन बताता है, कोरिलेशन बताता है। कोरिलेशन की डिग्री कौन कौन सी हो सकती हैं, ये वन बाय वन पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं परफेक्ट कोरिलेशन की। परफेक्ट कोरिलेशन, परफेक्ट कोरिलेशन आपका कब होता है, जब मूवमेंट जो है वो दो वेरिएबल के अंदर आपकी क्या होती है, सेम, सेम प्रपोर्शन में होती है। ठीक है, मूवमेंट किस में होती है आपकी, मूवमेंट जो है वो आपकी सेम प्रपोर्शन में हो, तो हम क्या बोलेंगे कि आपका जो है वो, और तो उसको बोलेंगे परफेक्ट कोरिलेशन। और अगर अगर जो इक्वल प्रोपोर्शनेट है वो सेम डायरेक्शन में हो, ठीक है, प्रपोर्शन भी सेम है और डायरेक्शन भी सेम है, तो हो जाएगा वो परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन। ठीक है, हमने दो चीज़ें पढ़ी हैं यहाँ पे कि अगर सेम प्रपोर्शन है तो वो परफेक्ट कोरिलेशन है और डायरेक्शन भी सेम हो जाएगी तो परफेक्ट पॉजिटिव हो जाएगा। अगर प्रपोर्शन सेम है लेकिन डायरेक्शन अपोजिट है तो वो परफेक्ट, नेगेटिव, परफेक्ट कोरिलेशन आपका जो वो बन जाएगा। ठीक है, कोरिलेशन की वैल्यू आपकी लाई करेगी हमेशा ही, कोरिलेशन की जो वैल्यू है वो प्लस वन से माइनस वन के बीच में लाई करेगी हमेशा। ठीक है, तो परफेक्ट कोरिलेशन पढ़ लिया, उसके अंदर परफेक्ट पॉजिटिव है जब सेम डायरेक्शन है, सेम प्रपोर्शन है। परफेक्ट नेगेटिव कब हो, परफेक्ट नेगेटिव कब होगा? जब अपोजिट डायरेक्शन है लेकिन प्रपोर्शन सेम है। सेकंड बात करते हैं जी एब्सेंस ऑफ कोरिलेशन की, कि कोरिलेशन का एब्सेंस कब होगा, कि कोई कोरिलेशन दो वेरिएबल के बीच में एग्जिस्ट नहीं करता। जब आपकी कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी, जब कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की वैल्यू आपकी ज़ीरो आ जाएगी तो उस केस में हम क्या कहेंगे कि कोई कोरिलेशन या कोई रिलेशनशिप आपस में दो वेरिएबल में नहीं है। ठीक है, कोरिलेशन को आर से डिनोट करते हैं। ठीक है, थर्ड बात करते हैं लिमिटेड कोरिलेशन की। लिमिटेड कोरिलेशन क्या होता है कि अगर दो वेरिएबल है उनके बीच में रिलेशनशिप तो है लेकिन जो रिलेशनशिप है उसके अंदर जो चेंजेस है वो अनइक्वल हैं। ठीक है, अनइक्वल चेंजेस है सेम डायरेक्शन के अंदर। ठीक है, तो वो आपका पॉजिटिव लिमिटेड भी हो सकता है और आपका नेगेटिव लिमिटेड भी हो सकता है। ठीक है, हमारा ये आपका पॉजिटिव लिमिटेड भी हो सकता है और नेगेटिव लिमिटेड भी हो सकता है। अगर आपका अनइक्वल चेंज है और अपोजिट डायरेक्शन में है तो ये नेगेटिव लिमिटेड है, और अगर आपका जो लिमिटेड डिग्री है कोरिलेशन की वो तीन टाइप से हमने डिफाइन की है आगे। तीन टाइप कौन-कौन से है वो हम बात करते हैं। तीन टाइप है हमारी, high degree of correlation, moderate and the low. अगर कोरिलेशन हमने, मैंने अभी भी बताया कि कार्ल पियर्सन के अंदर जो कोरिलेशन की वैल्यू है वो प्लस वन से लेकर के माइनस वन के बीच में लाई करती है। ठीक है, अब उसके आगे फर्दर तीन डिग्री है, दी है, हाई डिग्री है, मॉडरेट है और लो। हाई डिग्री कब होगी? जब आपके कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की value plus point seven five से लेकर के plus minus point seven five से लेकर के प्लस माइनस वन के बीच में लाई करेगी तो हम बोलेंगे हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जैसे दे रखा है कि आपका वैल्यू आता है पॉइंट एट ज़ीरो, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन है, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो। ठीक है, सेकंड बात करते हैं मॉडरेट डिग्री ऑफ कोरिलेशन की।
मॉडरेट डिग्री ऑफ कोरिलेशन क्या होता है? मॉडरेट डिग्री ऑफ कोरिलेशन में हमारा अगर आपका जो कोरिलेशन की वैल्यू है पॉइंट टू फाइव से लेकर के plus minus point seven five तक है, इसका मतलब कोरिलेशन की जो डिग्री है वो मॉडरेट में आएगी, मिड में आएगी। लो डिग्री कब होती है? जब कोरिलेशन की वैल्यू 0.5 प्लस माइनस से लेकर के 0 तक ही लाई करें, उसको बोलते हैं लो डिग्री ऑफ कोरिलेशन। हाँ जी, ये हमने लिमिटेड कोरिलेशन के अंदर तीन डिग्री पढ़ी है। I hope आप लोगों को क्लियर होगी होगी, ठीक है। हाँ जी, now we will move to next page, just wait. हाँ जी, आगे बात करते हैं मेथड ऑफ स्टडिंग कोरिलेशन की। कोरिलेशन को स्टडी करने के बहुत सारे मेथड है, स्कैटर डायग्राम है, ग्राफिक है, Karl Pearson coefficient of correlation है, Spearman rank coefficient of correlation है, coefficient of congruent deviation method भी है, ठीक है। काफ़ी सारे मेथड है। uh, हम यहाँ पे मेजर डिस्कस करेंगे आपका scatter diagram and the Karl Pearson coefficient of correlation. सबसे ज़रूरी अगर मैं कहूँ और इम्पोर्टेंट uh, जो मेथड मानूँ कोरिलेशन का, तो that is Karl Pearson coefficient of correlation. Karl Pearson coefficient of correlation. सबसे पहले बात करते हैं स्कैटर डायग्राम, सबसे पहले बात करते हैं स्कैटर डायग्राम मेथड की। इस मेथड को डोटो डायग्राम और डोट डायग्राम भी बोल देते हैं। इसके अंदर क्या होता है कि सबसे सिंपलेस्ट मेथड है, आप डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करते हैं या किसको, दो वेरिएबल को या दो डिस्ट्रीब्यूशन को। इस मेथड के अंदर क्या होता है, जो दोनों के दोनों वेरिएबल्स है उनकी वैल्यू है, दोनों के दोनों वेरिएबल की वैल्यू है, चाहे वो एक्स है या वाई है, दोनों की वैल्यू को हम क्या करते हैं, ग्राफ पे प्लॉट करते हैं। मान लो एक्स की वैल्यू है eight five seven nine something कुछ, वाई की वैल्यू है टू थ्री एट नाइन कुछ भी। एक्स और वाई दोनों की वैल्यू को हम ग्राफ पे दिखाते हैं, ठीक है। फिर उनकी क्लोजनेस हम चेक करते हैं कि वो वैल्यू are से कहाँ लाई करती हैं, ठीक है। हम बात कर रहे थे स्कैटर डायग्राम मेथड की, तो स्कैटर डायग्राम मेथड में क्या करेंगे, हम एक्स और वाई वेरिएबल की वैल्यू को ग्राफ पे प्लॉट करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें डिग्री ऑफ रिलेशनशिप का आइडिया हो जाता है कि दो वेरिएबल के बीच में डिग्री ऑफ रिलेशनशिप क्या है, ठीक है। The term scatter, scatter का मतलब होता है spreading of the dot on the graph. We should keep the following point in mind while interpreting the correlation. सबसे पहले आप प्लॉट करेंगे पॉइंट को very close to each other, वो एक दूसरे के क्लोज होने चाहिए, वो इंडिकेट करेंगे हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन को, ठीक है। और अगर वो एक दूसरे से दूर हैं, दूर दूर स्प्रेडनेस से बिखरे हुए हैं आपके डॉट, इसका मतलब वो लो डिग्री ऑफ कोरिलेशन को दिखाएँगे, ठीक है। जैसे आपका डायग्राम में दिखा भी रखा पॉजिटिव कोरिलेशन, यहाँ पे देखो हमने जो ये क्रॉस लगा रखे हैं, ये आप एक तरीके से वेरिएबल को डिनोट कर रखा है। इस ये क्या दिखा रहा है कि आपस में वेरिएबल जो है एक दूसरे की क्लोज है और इंक्रीजिंग ट्रेंड है, यानी कि पॉजिटिव कोरिलेशन को शो कर रहा है, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट आगे देखते हैं हम, सेम आपको दे रखा है अगर हम बात करें डायग्राम जो डाउनवर्ड ट्रेंड दे रखा है, लेफ्ट टॉप से लेकर के राइट तक जा रहा है, कोरिलेशन नेगेटिव है, नेगेटिव कोरिलेशन आपका शो कर रहा है और अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ थर्ड डायग्राम है आपका, उसके अंदर फिगर थ्री में दे रखा है परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन। देखो एक आपकी स्ट्रेट लाइन बन रही है वेरिएबल को जब हम प्लॉट करते हैं ग्राफ पे, तो उसको बोलेंगे परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट डायग्राम में आपका परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन। इसके अंदर क्या होता है, देखो लेफ्ट से जाके राइट तक आपका डिक्रीजिंग ट्रेंड है और एक स्ट्रेट लाइन बन रही है, that is called perfect negative correlation, ठीक है। उसके बाद लास्ट पॉइंट है जी absence of correlation. Absence of correlation हमने कैसे कहा फाइव डायग्राम के, फिफ्थ डायग्राम के अंदर, इसके अंदर देखो जो वेरिएबल हमने प्लॉट किए हैं ग्राफ पे वो बिल्कुल बिखरे हुए कहीं कहीं, कोई वेरिएबल कहीं है कहीं है, कोई एक आपका लाइन या कोई पर्टिकुलर डायग्राम नहीं बन रहा है, ठीक है। आप कोई एक पर्टिकुलर इमेज ड्रा नहीं कर पा रहे, तो इसको हम एब्सेंस ऑफ कोरिलेशन बोलेंगे, क्योंकि हम वेरिएबल के बीच में आपस में कोई रिलेशनशिप इस्टेब्लिश नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आप जो एक स्ट्रेट लाइन हम ड्रा करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, लाइन ऑफ बेस्ट फिट या रिग्रेशन लाइन भी जो है वो हम इसको बोल देते हैं। जो आप जितने भी ग्राफ के पॉइंट हैं उन सबको मिला करके एक लाइन बनती है, that is called regression line और लाइन ऑफ बेस्ट फिट, ठीक है। उसके बाद है आपका नेक्स्ट, हम बात करते हैं मेरिट या डीमेरिट की कोरिलेशन की। तो मेरिट के अंदर हम यही बता सकते हैं कि ये आपका सिंपल मेथड है, ग्राफिकल है, रफ आइडिया आपको पता चल जाता है, ठीक है। उसके अलावा आप अप्रोक्सीमेट एस्टिमेटेड लाइन आप ड्रा कर सकते हैं, इजी मेथड है, नॉन मैथ कैलकुलेशन आपको नहीं करनी पड़ती। डीमेरिट की बात, हाँ जी आगे है आपका डीमेरिट की बात करें तो ये मेथड आपको सिर्फ रफ आइडिया देता, आप फिक्स्ड कोई एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता सकते। ये मेथड सूटेबल नहीं है अगर जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है वो आपकी लार्ज हो। और इसके लिए आपको एक एग्जांपल भी दे रखा है, जैसे हम बात करें फर्स्ट एग्जांपल की, आपको following pair X and Y variable की वैल्यू गिवन है, आपको स्कैटर डायग्राम, आपको जो है एक्स और वाई की ये सभी वेरिएबल की जो वैल्यू है हम इनको क्या करेंगे, डायग्राम के अंदर आप प्लॉट करेंगे एक्स और वाई एक्सिस पे। उसके बाद आप एक लाइन प्लॉट करेंगे, इस लाइन को क्या बोलते हैं, लाइन ऑफ बेस्ट फिट। देखिए अब आपने ड्रा कर लिया। दूसरा क्या कहता है, do you think that there is any correlation between the variable X and Y. आपको क्या लगता है कि कोई कोरिलेशन है? अगर हम स्टडी करें तो हम देखते हैं कि आपकी जो डायरेक्शन है वो लेफ्ट से राइट और बॉटम से, from left bottom to top right ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, मार्जिनल है, हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन है दोनों वेरिएबल के बीच में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट मेथड की हम बात करते हैं Karl Pearson coefficient of correlation. Karl Pearson coefficient of correlation method आपका 1890 में कार्ल पियर्सन थे, एक रेप्यूटेड स्टैटिशियन हुए हैं जिन्होंने इस मेथड को डेवलप किया था कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन को निकालने के लिए। इस मेथड को Karl Pearson coefficient of correlation के नाम से भी जानते हैं और, अ, हम इसको डिनोट करते हैं आर सिंबल से। It is the best method of computing correlation coefficient. जितने भी मेथड हैं कोरिलेशन को कंप्यूट करने के, सबसे बेस्ट मेथड उसके अंदर इसको माना जाता है, ठीक है। ये मेथड आपका मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन के ऊपर बेस्ड है, तो मैथमेटिकली ज़्यादा करेक्ट माना जाता है और ज़्यादा अप्लाई हम इसी मेथड को करते हैं, ठीक है। अब मैं बात करूँ इसके अंदर फॉर्मूला क्या है आपका, हाँ जी, अगर मैं बात करूँ इसके अंदर, एक मिनट, अगर हम बात करें आपका आर का फॉर्मूला कोफिशिएंट ऑफ, अ, कोरिलेशन आप इसके अंदर जो है वो कैसे निकालेंगे, तो covariance of X and Y divided by standard deviation of X into standard deviation of Y, ये आपका फॉर्मूला दे रखा है, ठीक है। आगे इसको एक्सपेंड कर रखा है निकालने के लिए, summation of D X into D Y divided by N divide, uh, whole divided by standard deviation of X divided by standard deviation of Y. और हम इसको क्या कह सकते हैं, summation of D X D Y divided by N standard deviation of X और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई भी बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे summation of D X into D Y divided by N, इसको बोलेंगे covariance between X and Y. अब standard deviation of X series आ गया, standard deviation of Y series है, एन का मतलब होगा नंबर ऑफ पेयर या number of observations are given, ठीक है। यहाँ पे जो आप डेविएशन लेते हैं वो आप रिस्पेक्टिव मीन से ले, ले सकते हैं अगर आपको गी-, अगर आपका एग्जैक्ट आ जाता है। अगर आपकी एक्चुअल वैल्यू नहीं आती है तो हम वैल्यू जो है वो अज्यूम्ड मीन के लिए, को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं वैल्यू ऑफ जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है according to the Karl Pearson plus one और माइनस वन के बीच में क्या करेगा, लाई करेगा, ठीक है। अगर प्लस वन है इसका मतलब पॉजिटिव कोरिलेशन है, परफेक्ट, माइनस वन है परफेक्ट नेगेटिव है, जीरो है मतलब कोई कोरिलेशन नहीं है, और आप कह सकते हो अब्सेंस ऑफ कोरिलेशन भी आप इसको बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं computation of coefficient of correlation की। कोरिलेशन को निकालने के काफ़ी सारे मेथड हैं, कार्ल पियर्सन ने डायरेक्ट मेथड दिया है, शॉर्टकट भी दिया है, ग्रुप मेथड भी दिया है, लेकिन ज़्यादातर हमारा यूज़ होता है डायरेक्ट मेथड। हम बात करते हैं डायरेक्ट मेथड की, ठीक है। जस्ट वेट, हाँ जी, आगे हम बात करते हैं डायरेक्ट मेथड के अंदर आपका फॉर्मूला दे रखा है आर को निकालने का। R is equal to summation of d x into d y n standard deviation of x और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई। ये सारी चीज़ें मैं प्रैक्टिकल आपको क्वेश्चन करवाऊंगी आगे, तब हमें क्लियर होगा कि कैसे इनको निकालना है, क्या इनका यूजेस रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं, आपको ऊपर वाला फॉर्मूला जो वो दे रखा है, इसके अंदर नेक्स्ट हम आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, जस्ट वेट। हाँ जी, अब वो फॉर्मूला को हम क्या लिख सकते हैं, अभी अभी हमने जो फॉर्मूला पढ़ा उसको एक्सपेंड करेंगे तो आपका आ जाएगा R is equal to standard summation of d x into d y whole divided by under root summation of d x square और under root summation of d y square. D x का मतलब क्या है कि deviation taken from x, x minus x bar, here x bar means actual mean. D y का मतलब क्या होगा, y minus y bar, y bar का मीनिंग है मीन्स ऑफ वाई, कि आप वाई का मीन निकाल रहे हैं या वाई की एवरेज बोल सकते हो आप। ठीक है, उसके बाद प्रूफ आप नहीं करेंगे, आपके इतना नहीं होता यूजेबल। उसके बाद हम बात करें तो ये वैल्यू आपको नीचे दे, दे रखा है, देखो मैं एक बार आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। आर का मतलब कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है, summation of d d x का मतलब डेविएशन आपने एक्स सीरीज से लिया है, समीशन ऑफ डी वाई का मतलब है कि आप डेविएशन वाई सीरीज से ले रहे हैं। ठीक है, फिर उनका स्क्वायर रूट करना है, डी एक्स और डी वाई की आपस में मल्टीप्लाई करनी है। ठीक है, उसके बाद हम जस्ट सीधा आते हैं हमारे क्वेश्चन के ऊपर, क्योंकि आपको क्वेश्चन से ज़्यादा क्लियर होगा कि कैसे हम इसको कैलकुलेट करेंगे। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका। क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर है आपका Karl Pearson coefficient of correlation आपको जो है वो फाइंड आउट करना है। एक्स और वाई वेरिएबल दे रखी है, हेयर एक्स की वैल्यू है 18, 20, 22, 24, 26, 28 एंड 30, एंड वाई वेरिएबल है 30, 35 एंड सो ऑन 41 तक है। आपको कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालना है अब using the Karl Pearson method. ठीक है, तो अब इसके लिए आपको देखो एक्स की वैल्यू दे रखी है आपको, एक्स का आपने समीशन कर दिया, एक्स का समीशन करने के बाद हम क्या करेंगे, एक्स का समीशन डिवाइडेड बाय एन कर देंगे तो एक्स बार, आपको एक्स बार मतलब मीन की वैल्यू पता चल जाएगी कि एक्स का मीन, एक्स का एवरेज क्या होगा, वो आपका निकल के आ गया 24। अब हमें डेविएशन लेनी है, डी एक्स निकालना है, तो डी एक्स कैसे निकलेगा, एक्स माइनस एक्स बार से निकलेगा। एक्स माइनस एक्स बार से हमने डी एक्स निकाल लिया, क्या करेंगे 18 माइनस 24, 20 माइनस 24, ऐसे चलते जाएंगे तो डी एक्स की वैल्यू आ जाएगी। फिर डी एक्स का क्या कर देंगे, स्क्वायर रूट कर, स्क्वायर कर देंगे। इसी तरीके से y की वैल्यू आपको दे रखी है 30, 35, y का समीशन करेंगे डिवाइडेड बाय एन कर देंगे, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है, 7 है, तो 259 डिवाइड बाय 7 करूंगी तो y बार की वैल्यू आ जाएगी 37। ठीक है, अब मैं क्या करूँगी, वाई बार की वैल्यू आ गई मेरे पास। अब वाई का डेविएशन निकालना है तो डी वाई कैसे निकालूंगी, वाई माइनस वाई बार से, ठीक है। अब क्या करना है, वाई बार का डेविएशन निकालना है, thirty minus thirty seven, thirty five minus thirty seven, thirty seven minus thirty seven, इस तरीके से करती जाऊंगी तो डी वाई की वैल्यू आ जाएगी। अब डी वाई वैल्यू का, डी वाई का क्या करेंगे, स्क्वेयर कर देंगे तो डी वाई स्क्वेयर आ गया। अब और हमें फॉर्मूला में क्या चाहिए, डी एक्स और डी वाई भी चाहिए, तो डी एक्स और डी वाई की वैल्यू को आपस में मल्टीप्लाई कर दो। डी एक्स है माइनस सिक्स और डी वाई है जी आपका माइनस सेवन, तो माइनस सेवन और माइनस सिक्स आपका आ जाएगा प्लस का फोर्टी टू मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरीके से डी एक्स और डी वाई की वैल्यू को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे और D X D I Y वाले कॉलम में लिख देंगे, ठीक है। अब सभी कॉलम का टोटल कर लेंगे। अब हमें जो फॉर्मूला में जो जो चीज़ें चाहिए थी फॉर्मूला में पुट करने के लिए वो सारी हमें इस टेबल से मिल चुकी है। अब हमें बस फॉर्मूला के अंदर सभी वैल्यू को पुट आउट करना है और आपका आंसर आ जाएगा। देखते हैं, सबसे पहले मैं बात करूं तो आपका आर के अंदर डी एक्स डी वाई का समीशन मैंने अभी भी निकाला है, वन जीरो एट है। उसके बाद है एन की वैल्यू नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन में सेवन है। Standard deviation of X, standard deviation of X निकालने का फॉर्मूला है under root summation of D X square by N whole under root, ये आपका फोर आता है। डी वाई भी हम ऐसे ही निकाल लेंगे। सारी वैल्यू वेरिएबल, अ, हम पुट करेंगे तो आपके पास वैल्यू निकल के आ जाएगी आर की plus point eight three three, ठीक है। उसके अलावा आप दूसरा फॉर्मूला है उनको भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, जो भी आपको मैंने आगे डिस्कस किए थे। आप किसी भी फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे आपका आर की वैल्यू सेम रहेगी, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट है आपका, हाँ जी, उसके बाद हम बात करते हैं सिक्स एग्जाम्पल आप छोड़ दो, नहीं है आपके अभी काम का। उसके बाद हम, क्योंकि सिक्स एग्जाम्पल के अंदर मोमेंट और कोर्टोसिस का यूज़ है तो ये आपको अलग ही करवाना पड़ेगा बाद में, एक बार इसको आप, अ, गिव अप कर दो। उसके बाद हमें दो चीज़ें याद रखनी है, एक है चेंज ऑफ ओरिजिन, दूसरा है चेंज ऑफ स्केल। ओरिजिन और स्केल के अंदर क्या होता है कि जो, अ, जब आप को-, कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन पढ़ते हैं कार्ल पियर्सन के अंदर, तो एक चीज़ होता है जो, अ, जो कोरिलेशन है वो दो चीज़ों से इफेक्ट नहीं होता, ना वो चेंज ऑफ ओरिजिन से इफेक्ट होता, ना वो चेंज ऑफ स्केल से इफेक्ट होता। चेंज ऑफ ओरिजिन का मतलब क्या है कि आप कोई भी वैल्यू ऐड करें या सब्सट्रैक्ट करें कोई भी डिजिट एक्स वेरिएबल के अंदर और वाई वेरिएबल के अंदर, और फिर आप अगर आर की वैल्यू निकालेंगे तो आर की वैल्यू के अंदर, अ, जो है वो कोई चेंज नहीं आएगा, वो सेम रहेगी, ठीक है। मतलब वो इंडिपेंडेंट ऑफ ओरिजिन है, उसके ऊपर प्लस माइनस का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। अगर आप कोई कांस्टेंट वैल्यू ऐड करते हैं या माइनस करते हैं तो R will remain same. Next है चेंज इन स्केल। अगर आप मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं एक्स और वाई वेरिएबल को सेम डिजिट के अंदर, ठीक है, मान लो एक्स को हम फोर फोर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, वाई को भी फोर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो आपकी आर की वैल्यू के ऊपर फिर भी कोई इफेक्ट नहीं आएगा। यानी कि जो आपका आर है वो इंडिपेंडेंट है चेंज ऑफ ओरिजिन, मतलब प्लस माइनस से इंडिपेंडेंट है, चेंज ऑफ स्केल मतलब मल्टीप्लाई और डिवीजन से भी इंडिपेंडेंट है। उसके ऊपर प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवीजन किसी का भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। हाँ, जबकि रिग्रेशन के अंदर, अ, ओरिजिन का इफेक्ट नहीं होता बट स्केल का होता है, ठीक है, वो हम आगे रिग्रेशन के चैप्टर में देखेंगे। आगे बात करते हैं आपका, आगे आपको अजम्पशंस दे रखी हैं केपी की। अ, अजम्पशंस की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर हमें क्या-क्या अजम्पशन मान के चलनी होती हैं कार्ल पियर्सन मेथड में। हम मानते हैं कि लीनियर रिलेशनशिप होगा दो वेरिएबल के बीच में, जस्ट एक सेकेंड, जो जो हम मान के चलते हैं कि आपका रिलेशनशिप कैसा होगा, लीनियर होगा दो वेरिएबल के बीच में। मतलब आप अगर आप उनको एक डायग्राम के ऊपर प्लॉट करते हैं तो आपकी एक स्ट्रेट लाइन बनेगी, ठीक है। दूसरा क्या होता है कि there is a cause and effect relationship between forces, कि आपका जो रिलेशनशिप है वो कैसा होता है, काज एंड इफेक्ट का होता है, ठीक है, जो कि इफेक्ट करती है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ आइटम को दो वेरिएबल के अंदर। There can not be any correlation if these forces are independent. ये क्या कहता है कि अगर दो फोर्सेस आपस में इंडिपेंडेंट हैं तो कोई भी कोरिलेशन नहीं होगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट है जी अजम्पशन का कि जो दो वेरिएबल हैं जो स्टडी के अंदर वो अफेक्टेड होते हैं बहुत सारे काजेज से, so as to form a normal distribution. Variable है जैसे डिमांड है, सप्लाई है, प्रोडक्शन ऑफ वीट है, ग्रेन है, वो अफेक्टेड है इन फोर्सेस से, और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा आपका फॉर्म होगा इसके अंदर। मेरिट डिमेरिट की बात करूँ तो को-, अ, Karl Pearson coefficient of correlation के अंदर ये आपका मेथड पहली बात सभी आइटम के ऊपर बेस्ड है। इसकी सबसे बड़ी मेरिट हम कह सकते हैं कि ये सभी वेरिएबल के ऊपर जो है वो बेस्ड है, based on all the item of the variable. दूसरा है जी it provide numerical, ये हमें मैथमेटिकल वैल्यू भी देता है, सिर्फ ग्राफिकल आंसर नहीं आता कि ग्राफिकली हम आइडिया लगाएं, हम मैथमेटिकली भी वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं। थर्ड है जी ये मेथड कैपेबल है डिग्री और डायरेक्शन दोनों को बताने में, ठीक है, ये आपका डिग्री और डायरेक्शन दोनों चीज़ें बताता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो के ये जो केपी कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है ये प्योर नंबर है, सो कंपैरिजन जो है वो सीरीज़ के बीच में क्या है, पॉसिबल है, प्योर नंबर है इसलिए कंपैरिजन में कोई दिक्कत नहीं आती। दूसरा है जी जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है वो सुपीरियर मेथड है दूसरे मैथमेटिकल मेथड के कंपेयर में, ये पॉपुलर है और सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है कोरिलेशन को कंप्यूट करने के लिए, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट है आपका लास्ट अगर मैं बात करूँ, लास्ट पॉइंट है जो वैल्यू है कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की, वो हम अप्लाइड करते हैं आगे और कैलकुलेशन करने के लिए, जैसे प्रोबेबल एरर को फाइंड आउट करना है, स्टैंडर्ड एरर को फाइंड आउट करना है एंड सो ऑन, ठीक है। उसके बाद डीमेरिट की बात करूँ तो डीमेरिट के अंदर इट इज़ सेम एज ये टाइम कंज्यूमिंग है, कैलकुलेशन आपकी कॉम्प्लेक्स है, आपको इंटरप्रेट करने में दिक्कत आती है, और ये, ये इस अजम्पशन पे है कि लीनियर रिलेशनशिप बनेगा, जबकि ऐसा हमेशा पॉसिबल नहीं होता, ठीक है। उसके बाद जस्ट हमारा लास्ट टॉपिक आज का properties of Karl Pearson coefficient, कि जो Karl Pearson coefficient of correlation method है उसकी प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं। सबसे पहला है कि जो वैल्यू है कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की वो प्लस वन से माइनस वन के बीच में लाई करेगी। सबसे पहली मेन प्रॉपर्टी आपकी वैल्यू रहेगी प्लस वन से माइनस वन के बीच में, ठीक है। अगर कोई कोरिलेशन नहीं है दो वेरिएबल के बीच में, क्या कहते हैं, जो वैल्यू है अगर जीरो है इसका मतलब कोई कोरिलेशन आपका वेरिएबल के बीच में नहीं बनता। कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है वो डिग्री और डायरेक्शन दोनों मेज़र करता है, वो दोनों मेज़र करता है, डायरेक्शन भी मेज़र करेगा और आपका डिग्री भी बताएगा। थर्ड है जी, जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है it is also known as the geometric mean of two regression coefficient. ये ज्योमेट्रिक मीन है दो रिग्रेशन कोफिशिएंट का। इसका फॉर्मूला है R is equal to under root B X Y into B Y X, ठीक है। उसके बाद बात करूं, it is independent of unit of variable, यानी कि ये एक क्या है, प्योर नंबर है, ठीक है। उसके बाद बात करूं तो ये मेथड आपका सभी आइटम के वेरिएबल जितने भी हैं सभी वेरिएबल के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। एक्स के जितने भी वेरिएबल, एक्स वेरिएबल उसकी जितनी भी आइटम है उन सबको कवर करता है, ठीक है। उसके बाद ये मेथड अफेक्टेड नहीं होता, ना ही चेंज ऑफ स्केल से होता है, ना ही चेंज ऑफ ओरिजिन से होता है। ये मैंने अभी अभी आपको बताया कि ये ना प्लस माइनस से इफेक्टेड होता है, ना मल्टीप्लाई और डिवीजन से इफेक्ट होता है, ठीक है। लास्ट आपका पॉइंट है जी कि जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है वो मेजर करता है कोवेरिएशन को between two variable and it does not prove cause and effect relationship. The variation in variable, uh, X and Y may arise due to mutual dependency, third forces etcetera, ठीक है। ये क्या कह रहा है कि ये आपके काज और इफेक्ट रिलेशनशिप नहीं बताता, ये बताएगा डिग्री और direction. Cause and effect relationship study करने के लिए हमें रिग्रेशन को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो कोरिलेशन सिर्फ डिग्री और डायरेक्शन या इंटेंसिटी ऑफ रिलेशनशिप को बताएगा, ठीक है। ये इसकी कुछ एक पाँच, छः से सात इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ थी, बहुत ही ज़रूरी है ये प्रॉपर्टी। इसके अलावा I think आपका कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन जो है वो according to Karl Pearson method आपका कंप्लीट हो गया है, ठीक है। Thank you, have a nice day.